हेलो एवरीवन, Sharde Mathematics में आपका स्वागत है। आज के इस लेक्चर में हम bsc 3rd year की physics सेकंड के जो यूनिट फर्स्ट के इम्पोर्टेंट क्वेश्चन कर रहे थे उसका क्वेश्चन नंबर थर्ड देखेंगे। Question number first and question number second हमने प्रीवियस वीडियो में डिस्कस किया था। अगर आपने नहीं देखा ये है वो वीडियो तो आप आई टैब पर क्लिक करके देख सकते हैं। और अगर अभी तक आपने मेरे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो प्लीज़ सबसे पहले मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें और वीडियो को लाइक करना ना भूलें। तो आइए अब बिना टाइम वेस्ट के अपने वीडियो को स्टार्ट करते हैं। तो हमारा जो क्वेश्चन है, क्वेश्चन क्या है, मिलर सूचकांक क्या है? किसी क्रिस्टल में दिए गए तल के लिए मिलर सूचकांकों को कैसे ज्ञात किया जाता है? तो सबसे पहले तो हमें बताना है मिलर सूचकांक होता क्या है, मिलर सूचकांक। फिर उसके बाद हम बताएंगे कि किसी क्रिस्टल में दिए गए तल के लिए मिलर सूचकांकों को कैसे ज्ञात किया जाता है। तो देखिए मिलर सूचकांक, वैज्ञानिक मिलर ने किसी क्रिस्टल में किसी जालक तल के अभिविन्यास को व्यक्त करने के लिए एक विधि ज्ञात की। तो जो वैज्ञानिक मिलर थे उन्होंने क्या किया, किसी क्रिस्टल में जो जालक तल के अभिविन्यास को व्यक्त करने के लिए एक विधि ज्ञात की रही थी। तो इसीलिए इसका नाम मिलर, वैज्ञानिक मिलर ने की थी, तो मिलर सूचकांक इसीलिए पड़ा है इसका नाम। तो क्या था मिलर सूचकांक, किसे कहते हैं? इनके अनुसार किसी जालक तल को तीन संख्याओं एच के एल द्वारा व्यक्त किया जाता है, जिन्हें इस जालक तल का मिलर सूचकांक कहते हैं। तो जो एच के एल हैं, ये हमारी जो तीन संख्या हैं, इन तीन संख्याओं को जालक तल का क्या कहते हैं, हमारा मिलर सूचकांक कहते हैं। तो अब ये हम आगे की वीडियो में ये भी डिस्कस करेंगे ये एच के एल की वैल्यू हम कैसे निकालते हैं, कैसे फाइंड करते हैं। तो देखिए आप, किसी जालक तल में मिलर सूचकांक एच के एल वे छोटी से छोटी तीन पूर्ण संख्याएं हैं जिसका अनुपात वही होता है जो उस तल के द्वारा तीन किसी जालक तल में मिलर सूचकांक एच के एल वे छोटी से छोटी तीन पूर्ण संख्याएं हैं जिसका अनुपात वही होता है जो उस तल के द्वारा तीन अक्षों एक्स वाई जेड पर काटे गए अंतःखंडों के व्युत्क्रम का अनुपात होता है। तो जो मिलर सूचकांक है एच के एल, उनकी जो वैल्यू होती है वो क्या होती है, जो अंतःखंड होते हैं एक्स वाई जेड पर, अगर हम उनका उल्टा कर दें, अगर हम उनका इन्वर्स निकाल लें तो हमें किसकी वैल्यू फाइंड हो जाएगी, एच के एल की। तो एच के एल हमारे अंतःखंडों पर, अंतःखंडों के व्युत्क्रमों का अनुपात होता है। ठीक है, अब देखिए यदि किसी जालक तल द्वारा एक्स वाई जेड अक्षों पर काटे गए अंतःखंडों की लंबाई L one, L two, L three है तो एच के एल की जो वैल्यू होगी वो क्या होगी, हम क्या कर देंगे, अंतःखंडों की लंबाइयों को व्युत्क्रम कर देंगे। तो one upon L one, one upon L two और वन अपॉन एल थ्री। अब कैसे इसको ज्ञात करते हैं, अगर क्वेश्चन हमारे पास आ जाता है कि मिलर सूचकांक ज्ञात करिए, और यहाँ पर क्वेश्चन भी पूछा जा सकता है आपको कि मिलर सूचकांक ज्ञात करने की विधि बताइए, तो हम कैसे इसको बताएंगे, कैसे सॉल्यूशन इसका देखिए। तो हम सबसे पहले क्या करते हैं, सर्वप्रथम दिए गए जालक तल द्वारा तीनों क्रिस्टलीय अक्षों एक्स वाई जेड पर काटे गए अंतःखंडों की लंबाइयां क्रमशः एल वन, एल टू व एल थ्री ज्ञात करते हैं। तो सबसे पहले हम मिलर सूचकांक ज्ञात करने के लिए क्या ज्ञात करते हैं, हमारे एल वन, एल टू और L three. L one, L two, L three क्या है, हमारी अंतःखंडों की लंबाइयाँ। ये पॉइंट पढ़ लेते हैं, फिर हम इसका एक एग्जाम्पल और देख लेंगे छोटा सा, जिससे आपको एकदम क्लियर हो जाएगा। तो जैसे देखिए, माना कि L one equal P A है, एल वन की वैल्यू पी ए है और एल टू की वैल्यू क्यू बी है और एल थ्री की वैल्यू आर सी है। जहाँ पर एल ए बी सी क्या है, हमारे एक्स वाई जेड अक्षों के अनुदिश मात्रक कोशिकाओं की भुजाओं की लंबाई है और पी क्यू आर जो होते हैं वो हमारी पूर्ण संख्या या फिर भिन्न है। ठीक है, अब अब सेकंड स्टेप में हम क्या करेंगे, जो हमारे पी क्यू आर फाइंड हुए हैं यहाँ से एल वन, एल टू और एल थ्री को जब पी ए, क्यू बी और आर सी के इक्वल रखेंगे तब हमें पी क्यू आर की वैल्यू मिलेगी। तब हमें जो पी क्यू आर की वैल्यू मिलेगी उसका हम क्या कर देंगे, व्युत्क्रम निकाल लेंगे। One upon P comma one upon Q व वन अपॉन आर ज्ञात करते हैं। अब क्या करेंगे, अब इन व्युत्क्रमों के हरों का एलसीएम ज्ञात कर लेते हैं। तो जो हमारे व्युत्क्रम आएंगे उनका एलसीएम ज्ञात कर लेते हैं और फिर इन लघु इन व्युत्क्रमों को इस लघुत्तम से गुणा करके तीन पूर्ण संख्याएं प्राप्त करते हैं। तो हम क्या करते हैं, जो हमारा एलसीएम आएगा उससे हम मल्टीप्लाई कर देते हैं इस वाली संख्या में, तो हमें तीन पूर्ण संख्याएं प्राप्त हो जाती हैं, जो क्या होती है हमारी एच के एल होती हैं। ठीक है, ये तीन पूर्ण संख्या ही अभिष्ट मिलर सूचकांक होते हैं। अब देखिए एग्जाम्पल के थ्रू थोड़ा समझ लीजिए आप इस क्वेश्चन को। माना कि किसी क्रिस्टल में कोई जालक तल एक्स, वाई व जेड अक्षों पर क्रमशः थ्री ए कॉमा टू बी व फोर सी लंबाई के अंतःखंड काटता है। तो यहाँ पर कोई कह रहा है कि किसी क्रिस्टल में कोई जो जालक तल है वो एक्स, वाई व जेड अक्षों पर हमारा क्या काट रहा है, थ्री ए पर थ्री बी और फोर सी लंबाई के अंतःखंड काटता है। तो यहाँ पर ये जो थ्री ए को किसके इक्वल रखेंगे, पी ए के, ये हमारी एल वन है, ये एल टू है और ये हमारा एल थ्री है। तो एल वन इक्वल क्या होता है, पी ए, तो P A equal three A comma फिर L two equal Q B, तो two B equal Q B हो गया हमारा, एंड एल थ्री इक्वल हमारा होता है आर सी, तो R C equal L three की वैल्यू फोर सी।
यहाँ से हम पी क्यू आर की वैल्यू निकालेंगे तो पी की वैल्यू कितनी आ जाएगी, ए से ए कट हो जाएगा, पी की वैल्यू थ्री, क्यू की वैल्यू टू एंड आर की जो वैल्यू होगी वो हमारी हो जाएगी फोर। तो जो पी की आर, पी क्यू आर की जो वैल्यू निकल कर आएगी वो हमारी आएगी थ्री टू फोर। ठीक है, अब हम सेकंड स्टेप में क्या करते हैं, इसका व्युत्क्रम ले लेते हैं, one upon P dash one upon Q और यहाँ पर वन अपॉन आर निकाल लेते हैं। तो जब निकालेंगे तो क्या होगा हमारा ये, अब हम व्युत्क्रम ले लेते हैं one upon P, one upon Q, one upon R. तो इनका जब उल्टा करेंगे one upon three, one upon two and one upon four. अब क्या करते हैं, हम इसका एलसीएम ले लेते हैं। तो जो थ्री, टू और जो फोर है इनके व्युत्क्रमों के हरों का एलसीएम लेंगे डिनोमिनेटर का। तो थ्री, टू और फोर का एलसीएम हमारे पास कितना आ जाएगा, ट्वेल्व। तो इस ट्वेल्व का हम क्या करते हैं, इसमें मल्टीप्लाई कर देते हैं। तो ट्वेल्व का मल्टीप्लाई करेंगे तो ये हो जाएगा twelve upon three, twelve upon two और ट्वेल्व अपॉन फोर। तो one upon P, one upon Q and one upon R की जो वैल्यू होगी वो हो जाएगी फोर, सिक्स और थ्री। और जो one upon P, one upon Q और वन अपॉन आर की जगह हम क्या रख देंगे, एच के एल। तो एच के एल की वैल्यू हमारी कितनी निकल कर आएगी, फोर सिक्स थ्री। अतः दिए गए तल के मिलर सूचकांक हमारे क्या हो जाएंगे, फोर कॉमा सिक्स कॉमा थ्री। अगर हमारे जो मिलर सूचकांक है अगर हमारा नेगेटिव होते हैं, अगर इनकी वैल्यू नेगेटिव आती है तो उसको हम बार की तरह लिख देते हैं। अगर जैसे माइनस सिक्स आता है यहाँ पर तो हम बार में सिक्स लिख देते हैं। अगर अंतःखंड की जो लंबाई थी अगर हमारी नेगेटिव में दी हुई होती है तब हम इसको, अगर हमारा नेगेटिव में आता है तब हम इसको बार लगा के लिख देते हैं। तो I hope आप सभी को ये लेक्चर एकदम अच्छे से समझ में आया हो। और अगर आपको मेरी ऐसी ही वीडियो देखनी है तो प्लीज़ मेरे चैनल को सब्सक्राइब करें, मेरा सपोर्ट करें, जिससे मैं आगे भी आपके लिए ऐसी ही वीडियो लाती रहूं। Thanks for watching.